Hey guys welcome to our YouTube channel study with GIRI Sisters में आप सभी का स्वागत है। Excretion यानी कि उत्सर्जन। उत्सर्जन क्या है इसके बारे में हम लोग सभी जानते हैं, बहुत छोटे क्लास से भी पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन आज हम लोग जानेंगे इसके बारे में थोड़े से डिटेल्स में। पौधों के उत्सर्जी अंग, पौधों के उत्सर्जी अंगों का क्या महत्व है, पौधों के उत्सर्जी पदार्थों का क्या महत्व है, उसके बाद से हमारे खुद का फंक्शन जो हमारे किडनी है वो है, और बहुत से ऐसे एनिमल्स जिनका उत्सर्जन अंग क्या होता है। ठीक है, तो इस वीडियो में चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं पौधों के उत्सर्जी अंगों के द्वारा और उत्सर्जन क्या है। The process of removal of unwanted and harmful harmful materials, metabolic wastage कहिए या फिर हार्मफुल मटेरियल्स कहिए, waste substances is substances is called excretion. यानी कि शरीर की कोशिकाओं से जो विषैले, जो विषाक्त पदार्थ होते हैं उसको बाहर निकालने की क्रियाविधि को ही उत्सर्जन का नाम दिया गया है, उसे उत्सर्जन कहा जाता है। और जो अंग जो उत्सर्जन में भाग लेते हैं उसको हम लोग या सहायता पहुंचाते हैं उसको हम लोग उत्सर्जन अंग कहा जाता है। उत्सर्जन पदार्थ क्या-क्या हो सकते हैं? उत्सर्जन कुछ ऐसे हानिकारक पदार्थ होते हैं जैसे कि हम लोग श्वसन के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड को डिस्चार्ज करते हैं, अमोनिया, यूरिन, यूरिक अम्ल, ये कुछ नाइट्रोजन युक्त यौगिक हैं, यौग नाइट्रोजन नाइट्रोजनस पदार्थ हैं जो कि उत्सर्जन पदार्थ है, उत्सर्जी पदार्थ है। इन पदार्थों से जिन विशेष अंगों के द्वारा शरीर से बाहर निकाले जाते हैं उसको हम लोग क्या करते हैं, excretory ऑर्गन्स कहा जाता है। उत्सर्जन का क्या महत्व होता है? उत्सर्जन का क्या महत्व हो सकता है? जैसे कि शरीर के शरीर की सारी मेटाबॉलिक क्रियाओं को मेंटेन करने के लिए जितना भोजन ज़रूरी है उतना ही हमारे शरीर के लिए, आ, सभी के शरीर के लिए, सभी जीवधारियों के शरीर के लिए उत्सर्जन बहुत अधिक महत्व रखता है। मनुष्य में पसीना और यूरिन के द्वारा और उस श्वसन यानी कि रेस्पिरेशन के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर निकलना, यूरिन निकलना, पसीना निकलना, ये सब बहुत ही विषैले पदार्थ होते हैं। इन सब का निकलना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये सब मेटाबॉलिक क्रियाओं के बाद आते हैं, निकलते हैं। ठीक है, तो इन सब चीज़ों से Excretion के द्वारा ही, उत्सर्जन के द्वारा ही निकलता है। तो get rid of toxic waste product of metabolism. Excretion removes unwanted by products of metabolism. By products के रूप में क्या-क्या निकलता है वो भी, जैसे कि यूरिन, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब बाई प्रोडक्ट के रूप में निकलता है। आ, उसके बाद है toxic chemical substances and regulate water content of our body. हमारे शरीर में वाटर के कंटेंट को रेगुलेट करने के लिए बहुत ज़रूरी है उत्सर्जन। Regulate pH of the body fluids, body के फ्लूइड्स के पीएच को मेंटेन रखने के लिए। उसके बाद मेंटेन एसिड बेस बैलेंस, हमारे शरीर के लिए जो एसिड बेस बैलेंस है उनको मेंटेन रखने के लिए। फिर control osmotic pressure, osmotic pressure को कंट्रोल रखने के लिए। तो इन सब चीज़ों, ये सब बहुत सारे ऐसे उत्सर्जन का महत्व होता है। पौधों के जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं वो हमारे हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्व रखते हैं। जैसे कि उनके बहुत सारे गम्स, रेजिन्स, बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं जिनसे हमारी दवाइयाँ बनती हैं। तो पौधों के उत्सर्जी पदार्थ बहुत कम मात्रा में होते हैं, लेकिन वे जितने भी होते हैं वो सब हमारे उपयोगी होते हैं। ठीक है? पौधों के जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं, पेड़ पौधों में उत्सर्जी पदार्थ के निष्कासन की विधि क्या हो सकती है? आपने कभी जाना है कि पेड़ पौधों का उत्सर्जन अंग नहीं होता है? पेड़ पौधों का कोई उत्सर्जन उत्सर्जन अंग नहीं होता है, मीन्स excretory organ नहीं होते हैं, उनके नहीं पाए जाते हैं। जबकि हमारे जितने भी जीवधारी हैं उन सबके excretory organ पाए जाते हैं। तो पेड़ पौधों के excretory organ क्यों नहीं पाए जाते हैं? वो इसलिए नहीं पाए जाते क्योंकि वो इसलिए नहीं होता है क्योंकि पौधों में अपचय की क्रिया जो कैटाबॉलिक एक्टिविटी होती है वो बहुत कम होती है। पौधों में अपचय यानी क्रिया के उत, से उत्पन्न जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं जिसको एनाबॉलिक एक्टिविटी में भी उपयोग में लाए जाते हैं, ठीक है। और इन सभी कारणों से पौधों के उत्सर्जी पदार्थ की मात्रा से कम कम मात्रा में होती है। फलस्वरूप क्या होता है कि पौधों में उत्सर्जन के लिए कोई विशेष अंग नहीं पाया जाता है, ठीक है। यानी कि जो पौधों में जो कैटाबॉलिक क्रियाएँ एक्टिविटी जो होती है वो बहुत ही कम मात्रा में होती है, और जो उनकी जो एक एनाबॉलिक क्रिया कैटाबॉलिक क्रियाओं के बाद जो भी हमें मिलता है उसके फलस्वरूप कुछ भी हमें मिलता है बाई प्रोडक्ट के रूप में, तो उसका हम लोग क्या करते हैं, उसका हम लोग एनाबॉलिक एक्टिविटी में उपयोग में लाए जाते हैं। इन सब कारणों से उत्सर्जी पदार्थों की कम मात्रा में निकलने के कारण उनके कोई विशेष उत्सर्जी अंग नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। तो पौधे अपना किस तरह से अपना सब कुछ यानी कैसे रिमूव करते हैं अपने बाई प्रोडक्ट excretory प्रोडक्ट को किस तरह से निकलते हैं, अपने excretory प्रोडक्ट को पत्तियों, छालों, फलों, बीजों, जड़ों के द्वारा निकालते हैं, ठीक है। जैसा कि हम लोग क्या जानते हैं कि रेस्पिरेशन के द्वारा पौधों के या फोटोसिंथेसिस के द्वारा पौधों को जिस तरह से ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत पड़ती है, तो हमें बाई प्रोडक्ट के रूप में क्या मिलता है, हमें मिलता है वाटर, और उसके साथ साथ हमें मिलता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो इन सब चीज़ों के लिए वो किस तरह से निकाला जाता है, जिस तरह से वो श्वसन लेते हैं स्टोमेटा के द्वारा, उसी तरह से वो लोग स्टोमेटा के द्वारा ही कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। उसी तरह से बाई प्रोडक्ट के रूप में हमें क्या मिलता है, वाटर मिलता है। तो वाटर को भी फोटोसिंथेसिस के द्वारा ही उसी तरह से produces waste product as a water, तो उसको भी वो लोग निकाल देते हैं बाई ट्रांसपीरेशन के द्वारा, ठीक है। बाई लीव्स के द्वारा पौधे पत्तियों के द्वारा कैसे अपने उत्सर्जी पदार्थ निकालते हैं, जैसे बहुत सारे ऐसे उत्सर्जी पदार्थ जमा रहते हैं पत्तियों में, पत्तियों के <clears throat> उत्सर्जी पदार्थ जमा रहते हैं। जब पत्तियाँ टूट कर गिरती हैं तो उनमें जो जमा हुआ उत्सर्जी पदार्थ है जो वो क्या होता है, वो भी पौधों से अलग हो जाता है। जैसे आप हम लोग जानते हैं ना कि पतझड़ के मौसम में बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो अपने पत्तियों को गिरा देते हैं। तो क्यों गिराते हैं? क्योंकि उसमें उत्सर्जी पदार्थ के रूप में वो पौधे जमा पौधों में जमा होते रहता है पत्तियों में, और उन सब पदार्थों को निकालना बहुत ज़रूरी होता है, तो इसलिए अपने पौधों को पौधे अपने पत्तियों को गिरा देते हैं। जैसे कि बरगद, रबर, कच्चू, इन सब में कैल्शियम कार्बन नामक उत्सर्जी पदार्थ पाया जाता है।
पत्तियों की बाहरी जो त्वचा होती है उसमें सिस्टोलिथ सिस्टोलिथ के रूप में ये लोग जमा होते हैं। सिस्टोलिथ के रूप में ये जमा हो होते रहते हैं और इन पत्तियों के पत्तियों के अलग होते ही ये उत्सर्जी पदार्थ भी पौधों से अलग हो जाते हैं। उसी तरह से छालों में कुछ ऐसे भी पौधे, पौधों के उत्सर्जी पदार्थ सॉरी पौधों में उत्सर्जी पदार्थ कहाँ जमा रहता है? पौधों के छालों में जमा रहता है, उनके बार्क में जमा रहता है, बाई बार्क के द्वारा वो निचली परत में जमा होते रहता है। और जब छाले, जो छाल होता है वो तने से अलग होती हैं तो उत्सर्जी पदार्थ भी उनके साथ बाहर निकल जाता है। जैसे कि अमरूद, अर्जुन आदि में और सिनकोना में, सिनकोना की छाल में क्वानिन नामक उत्सर्जन पदार्थ होता है, क्वानिन से दवाइयाँ बनाई जाती हैं। तो इनके उत्सर्जी पदार्थ से हम बहुत सारा यूज़फुल चीज़ भी बना सकते हैं। फलों के द्वारा हम लोग क्या जानते हैं कि बहुत सारे ऐसे भी पदार्थ, ऐसे भी पेड़ पौधे होते हैं जो अपने बाई बाई फ्रूट्स के द्वारा भी अपने उत्सर्जी पदार्थ को इकट्ठा करते रहते हैं। अब जब एक्स्ट्रा जब ग्लूकोज का निर्माण होता है तो वो लोग कहाँ, वो सब कहाँ जाता है? वो सब जाता है फ्रूट्स के रूप में। वो सब जितना भी एक्स्ट्रा ग्लूकोज बनते जाता है तो वो फ्रूट्स के रूप में बनते जाता है। जैसे सेब हुआ, नींबू हुआ, इमली, इन सब में maleic acid, citric acid, tartaric acid आदि पाया जाता है। तो उत्सर्जी पदार्थ के रूप में ये सब जमा रहता है और जो फलों के गिरने के साथ साथ वो पौधों से भी अलग हो जाते हैं। तो अपने बॉडी को, पेड़ पौधे अपने बॉडी को मेंटेन करने के लिए इन सब क्रियाओं के द्वारा अपने excretory products को बाहर निकालते रहते हैं। बीजों के द्वारा भी कुछ पौधों के उत्सर्जी पदार्थ उनके बीज में भी जमा रहते हैं। जैसे कि आ, ये है नक्स भूमिका नामक पौधा में सिट्रिकनिन नामक उत्सर्जी बीजों के द्वारा ही होता है। बाय ट्रांसपीरेशन के द्वारा, ट्रांसपीरेशन के द्वारा तो हम लोग सभी जानते हैं कि जो अवशोषित जो एक्स्ट्रा जो जल होता है उनका उपयोग करने के बाद वो बाकी सब जल जाइलम के द्वारा जो पत्तियों तक पहुंचाया जाता है और पत्तियों में उपस्थित जो एस्टोमेटा से होकर बाद में वो ट्रांसपीरेशन की क्रिया के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। ठीक है, बहुत सारे ऐसे पदार्थ होते हैं, उत्सर्जी पदार्थ क्या-क्या हो सकते हैं। गोंद होता है, रेजिन्स होता है, लेटेक्स होता है। गोंद, गोंद कहाँ कहाँ पाया जाता है? आम, बबूल में, आम में, सहजन में आदि में गोंद पाया जाता है। गोंद होता क्या है? गोंद एक जटिल कार्बो, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट है जो सेलुलोज की जल में घुलने से निर्मित होता है और ये जल में घुलकर कललीय घोल बनाता है, यानी कोलाइडल सोल्यूशन बनाता है। ये गाढ़ा चिपचिपा होता है जो तना शाखाओं और छालों के काटने से निकलकर वायु के संपर्क में आते ही ये कड़ा हो जाता है। लेकिन जब काटा जाता है तो लिक्विड फॉर्म में रहता है, थोड़ा गाढ़ा चिपचिपा होता है, लेकिन जैसे ही वो हवा के संपर्क में आता है कड़ा हो जाता है। इनका उपयोग क्या हो सकता है? दवाओं के रूप में होता है, काष्ठ उद्योग में होता है, काष्ठ काठ को भरने के काम में आता है इन सब चीज़ों, जैसे कि जिल्द बंधाई में भी या चिपकाने में भी काम आता है। रेजिन्स का उपयोग कहाँ किया जाता है? रेजिन्स कहाँ से मिलता है? रेजिन्स पाइन वृक्ष की रंजन की नलिकाओं में मिलता है।
यह पीले रंग का जल में घुलनशील पदार्थ होता है और जो पाइन वृक्ष की तना, सखा, पत्तियों के रंजन नलिकाओं में तरल रूप में पाया जाता है, लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। जब ये रंजन नलिकाओं को काटने पर ये बाहर में, बाहर निकलता है और जैसे ही एयर के संपर्क में आता है ये कड़ा हो जाता है। ये जल निरोधक के रूप में भी उपयोग किया जाता है। नहीं, जहाँ से आ, पानी का बहाव ज़्यादा हो वहाँ पर इन सब चीज़ों को लगा देने के कारण वहाँ से जल नहीं निकलता है। और रंग पेंट आदि में भी इसका उपयोग किया जाता है रेजिन्स का। लैटेक्स कहाँ से निकलता है? हम लोग देखते हैं ना कि पपीता वगैरह काटेंगे तो आपको वाइट वाइट सा निकलता दिखेगा, या बरगद, रबर, इन सब में लैटेक्स निकलता है। आकंद, मदार, कटहल आदि के पौधों से भी लेटेक्स निकलता है, एक चिपचिपा सा। तो ये क्या होता है, इसका स्रोत, इसका गुण क्या होता है कि ये प्रोटीन, गोंद, रेजिन्स और जो क्षारोद आदि के मिश्रण से बना एक तरल पदार्थ होता है, ठीक है। और लेटेक्स वाहिनियों में ये संचित होते रहता है। ये सब excretory products हैं और सफ़ेद या हल्के पीले रंग का भी होता है। इनका उपयोग क्या हो सकता है? इनका उपयोग व्यापारिक रबर उद्योग में करते हैं, गट्टा पर्चा में निर्माण में भी करते हैं, या विद्युत निरोधक के भी रूप में इनका उपयोग किया जाता है। तो ये छोटे छोटे चीज़ें आप इनको थोड़ा थोड़ा सा देख देख के थोड़ा थोड़ा याद करते जाएंगे और आपको बहुत अच्छा लगेगा, याद भी होता जाएगा और इसके साथ साथ आपको बहुत सारी चीज़ों का नॉलेज भी होता जाएगा। टैनिन चाय की पत्तियों में होती है, इमली या बहेरा या फिर हरितिका आदि पौधों में भी, इनके फूलों में भी पाया जाता है टैनिन नामक। ये इनका गुण क्या होता है? ये कार्बन युक्त उत्सर्जी पदार्थ हैं, ठीक है। इनमें बहुत सारे ऐसे हैं जो कार्बन युक्त बताया जा रहा है और ये कॉलेनकाइमा ऊतक में जमा रहता है। पूछा भी जाता है कि टैनिन कहाँ जमा रहता है, तो ये कॉलेनकाइमा में जमा रहता है, ठीक है। इनका उपयोग क्या है? चमड़ा उद्योग में इसका उपयोग किया जाता है। ऑर्गेनिक अम्ल एसिड यानी कार्बनिक अम्ल। कार्बनिक अम्ल में हम लोग क्या क्या जानते हैं? सेब, नींबू, अंगूर, ये सब गन्ना, संतरा, इमली आदि में क्या होता है? ऑर्गेनिक एसिड पाया जाता है। ऑर्गेनिक एसिड क्या होता है? ये जल में घुलनशील होते हैं, जैसे कि नींबू, साइट्रिक, नींबू में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है तो जल में घुलनशील होता है। सेब में मौलिक अम्ल पाया जाता है, इमली में टार्टारिक अम्ल पाया जाता है, गन्ना में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। तो ये सब उत्सर्जी पदार्थ है, ये सब एसिड के रूप में, ऑर्गेनिक एसिड के रूप में जमा होते रहते हैं और ये दवाओं के निर्माण में, विभिन्न प्रकार के शिल्प उद्योग में भी इनका उपयोग किया जाता है। उसके बाद आया वोलेटाइल ऑयल्स। कुछ ऐसे भी होते हैं जो ऑयल के रूप में रहते हैं, उत्सर्जी पदार्थ ही रहते हैं। जैसे कि आप गुलाब का, गुलाब के पौधों, गुलाब के फूल को स्मेल करेंगे, जब गुलाब खिलता है तो स्मेल आता है, लेकिन बाद में वो उड़ जाता है।
तो बेल, गुलाब, गेंदा आदि फूलों में, नींबू की पत्तियों में, फल या लौंग लौंग या लौंग के फूल आदि में, दालचीनी के छालों में ये सब जमा होते रहते हैं वोलेटाइल ऑयल्स। ये जल में घुलनशील भी होते हैं और ये सुगंधित भी होते हैं। सुगंधन, सुगंधित साबुन के निर्माण में उपयोग किया जाता है, चूँकि इसमें काफ़ी ज़्यादा सुगंध होता है और विभिन्न प्रसाधन सामग्रियों के भी निर्माण में इनका यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो ये सब कार्बन युक्त उत्सर्जी पदार्थ हुए। अब कुछ ऐसे भी उत्सर्जी पदार्थ हैं, नाइट्रोजन विहीन उत्सर्जी पदार्थ और नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ। तो नाइट्रोजन विहीन उत्सर्जी पदार्थ में आप लिख सकते हैं कि आ, इस तरह से कोई विशेष अंग तो पाया नहीं जाता है पौधों में। नाइट्रोजन विहीन उत्सर्जी अंग में इस तरह से कुछ पत्तियों में, छालों में और फलों के द्वारा ये सब नाइट्रोजन विहीन उत्सर्जी पदार्थ होते हैं। और नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ क्या हो सकते हैं कि पौधों के नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ, नाइट्रोजन उत्सर्जी पदार्थ अल्कलॉइड्स के रूप में, जिनको अल्कलॉइड्स भी कहा जाता है, ये उत्सर्जी पदार्थ होते हैं। ये नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ होते हैं और जो प्रोटीन के विघटन से बनते हैं। ये स्वाद में कड़वे होते हैं और पानी में ये अघुलनशील होते हैं, यानी कि जो नाइट्रोजनस जो पदार्थ होता है वो पानी में अघुलनशील होता है और थोड़ा स्वाद में कड़वा होता है। ये कहाँ पाया जाता है? ये जड़, पौधों की जड़ में, बीज, छाल, पत्ती या अन्य भागों में पाया जाता है। इनका काम क्या होता है? ये औषधियों बनाने में काम आता है। कुछ अल्कलॉइड्स का यहाँ नाम दिया गया है, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा और आपके बुक में भी है, जैसे मार्फिन, कुनैन, निकोटीन, रेसेप्रिन, डेटुरिन और स्ट्रिकनिन, कैफीन, एट्रोपिन और थेनिन, ये सब पाया जाता है। इन सब का उपयोग बहुत ही ज़्यादा है। ये नाइट्रोजनस पदार्थ है और जैसे कि मार्फिन अफीम के कच्चे फल से प्राप्त होता है, जैसे कुनैन सिकोना के पौधों की छाल से प्राप्त होता है। उसके बाद निकोटीन तंबाकू की पत्ती से प्राप्त होता है। रेसेप्रिन ये सर्पगंधा के पौधों से प्राप्त होता है। धतूरा की पत्ती और फल से प्राप्त होता है डेटुरिन, ठीक है। उसी तरह से कैफीन है, कॉफ़ी के बीज से प्राप्त होता है। एट्रोपिन है, ये बेलाडोना की पत्ती या जड़ से प्राप्त होता है। थेनिन है, थेइन है, ये चाय की पत्ती से प्राप्त होता है। इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा आर्थिक महत्व है। इन सब का क्या है कि इन सबसे दवाइयाँ बनाई जाती हैं। इन सब का क्या खासियत है कि इन सबसे दवाइयाँ बनाई जाती हैं। नींद की, दर्द की दवाइयाँ, मलेरिया रोग की दवाइयाँ नशे के रूप में भी लिया जाता है। जैसे तंबाकू का तो नशे के रूप में ही लिया जाता है। और धतूरा के धतूरा के पौधों को आपने देखा ही होगा, इससे दमा या श्वास रोग की दवाई बनाई जाती है। एस्ट्रिक्निन से पेट दर्द की दवाई बनाई जाती है और कॉफ़ी से दर्द की निवारक दवाई बनाई जाती है। एट्रोपिन से नेत्र से संबंधित रोग की दवाई बनाई जाती है। और चाय की पत्ती से एस्टुमुलेट, एस्टुमुलेंट के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। तो इस तरह ये नाइट्रोजनस पदार्थ हैं। और आज हमने कवर किया कि पौधों के उत्सर्जी अंग क्या है, मीन्स उत्सर्जी पदार्थ क्या है, उनका यूज़ क्या है और वो किस तरह से अपने उत्सर्जी पदार्थों का त्याग करते हैं, किस तरह से वो हमारे इन्वायरमेंट के लिए, हमारे लिए कितना यूज़फुल होता है। नेक्स्ट हम लोग वीडियो में पढ़ेंगे पौध प्राणियों के उत्सर्जी अंग और उसके साथ साथ हमारा जो सबसे बड़ा उत्सर्जी अंग है किडनी के बारे में, ठीक है। तब तक आप इस चैनल को देखते रहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए, शेयर ज़रूर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके। ओके, थैंक यू, चलिए मिलते हैं। Okay, bye bye.